यहां मैं बात करूँगा सेल्वर सिस्टम के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं सेल्वर सिस्टम मोबाइल कम्मिनिकेशन के लिए इंप्लिमेट करते हैं SDM याने की Space Division Multiplexing Space Division Multiplexing याने की Space Division Multiplexing के केस में क्या होता है ति हमारे पास ऐसा हो सकता है हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल स्पेस हो सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल स्पेस हो तेली कम्मिनिकेशन के लिए या फिर कम्मिनिकेशन के लिए जिसे की N नमबर ओफ डिवाइसेस इस्तिमाल करें यह हो सकता है और N नमबर ओफ डिवाइसेस से जो n signal मिले n signal मिले इन सारे signals को combine करके इन सारे signals को combine करके उनके requirement की हिसाब से response में इन्हें कोई न कोई answer या signal provide किया जाए एक ये हो सकता है दूसरा ये हो सकता है कि हमारे पास n number of devices हो और n number of spaces हो याने कि multiple devices हो और multiple spaces हो तो जब हमारे पास multiple devices और multiple spaces हो तब इन multiple devices जो multiple spaces से आपस में connected होते हो तो इनके connection के बाद यदि इन में कोई common factor हो तो उन common factors की हिसाब से message इसको आपस में communicate किया जा सके तो ये सारे जो properties होते हैं वो एक space division multiplexes में होते हैं तो जब भी हम use करते हैं इक cellular system को तो एक cellular system में एक transmitter होता है जिसे कहा जाता है एक base station एक transmitter होता है जिसे कहा जाता है base station वो cover करता है एक निश्चित area को जिसे कहा जाता है cell अब इस cell का जो radius है इस cell का जो radius है या इस cell का जो length है वो 10 meters हो सकता है building में और hundreds of meters हो सकता है cities में और tens of kilometer हो सकता है countryside में जो भी cell का shape है cell का जो shape है वो कभी भी perfect नहीं होता है ठीके cell का shape ना कभी भी perfect circle हो सकता है और ना ही कभी भी perfect hexagon हो सकता है यानि कि cell का जो shape है वो इस बात पर depend करता है कि environment क्या है क्या वो building है क्या वो mountain है और क्या वो valley है यानि कि यदि हम एक cell को ये माने कि उस cell के रास्ते महुँ से obstacle है तो एक cell का shape कुछ इस तरीके से भी हो सकता है weather conditions में weather conditions में और कभी कभी क्या होता है system load पे भी depend करता है cell का shape typical system use करते हैं इस approach को mobile telecommunication systems के लिए यानि कि weather conditions और environments वगरभो जहां पर एक mobile station एक cell के अंदर एक base station में होकर communicate करता है base station और उससे जुड़े हुए station हो या फिर devices से जैसे कि अभी आप को बताय गया था कि एक cell का जो size है वो size कुछ fix नहीं होता है हम यहाँ पर यह assume करके चलते हैं कि एक server system में जितने भी cells हैं कुछ इस तरह के shapes में आपस में connected हैं इस context में ये question ये उठता है कि क्यूं mobile network providers install करते हैं काफी सारे base station एक country में और चलिए वो country में install तो कर देते हैं और ये base station क्या होते हैं काफी महंगे होते हैं और ये एक useful useful powerful transmitter नहीं होते हैं बड़े cells की तरह जैसे की radio station यूज करते हैं तो अभी हम यहां पर यहां पर यहां यहां पर यहां पर जो हम base station वर्क करता है F1, F2 और F3 के लिए किस तरीके से यहां पर आप देख सकते हैं कि जो cells की जो naming है वो repeated हैं तो फिलाल हम यहां पर बात करते हैं advantages of cellular system जिन में small cells होते हैं याने कि ऐसे cells जो की size में तो small होते हैं लेकिन फिर भी वो cellular system की case में advantages work करते हैं तो पहरा जो advantages है वो है higher capacity जब भी हम implement करते हैं space division multiplexing तो इससे हमें मिलता है frequency को दूबारा इस्तमाल करने के लिए benefit यदि एक transmitter एक दूसरे transmitter से दूर दूरी पर है याने कि inference range से दूरी पर है तो यह reuse कर सकता है same frequencies को अधिकतर mobile phone systems assign करते हैं frequencies किसी भी initiate user को certain patterns के लिए यदि हमने frequency को user u1 को permanently load कर दिया तो यह f1 other users के लिए याने कि यदि हमने frequency f1 को u1 के लिए other user u2 के लिए other user u2 के लिए blocked हो जाएगा याने कि f1 नाम की frequency को other user use नहीं कर पाएंगे लेकिन frequencies क्या होते है frequency इस एक resources होते है जो की हो सकता है कभी भी पूरी तरीके से utilize ना हो पाएं इसलिए हमको number of concurrent users per cell क्या करने पड़ते हैं बढ़ाने पड़ते हैं लेकिन practically वह क्या होते है concurrent users per cell क्या होते है limited होते हैं huge जब भी हम बड़े cells रखते हैं तो बड़े cells में बड़े cells में आप क्या जादा users नहीं बना पाएंगी जादा users नहीं बना पाएंगी क्योंकि उनकी capacity रहती है वह low होती है जो बड़े cells रहते हैं limited रहते हैं less possible users per kilometer square इसलिए हमारे पास एक reason यह होता है कि हम बहुत सारी small cells बनाते हैं cities में जहां पर बहुत सारी users mobile phone इस्तमाल कर सकते हैं दूसरा small cells का दूसरा cellular systems with small cells का advantage है वो है less transmission power जब भी हम power aspects की बात करते हैं तो यह कोई बहुत बड़ी problem नहीं होती है base station के लिए यह justly indeed problematic होते है mobile stations के लिए यदि कोई receiver base station से बहुत जादा दूरी पर होता है तो उसे बहुत जादा power transmit करना पड़ता है लेकिन energy एक serious problem है handheld devices के लिए next advantages है वो है local inference only जब कभी भी long distance होता है sender और receiver के बीच में और तो ऐसा होने से बहुत सारे inference problems हो सकते है small cells होने पे mobile stations और base station को सिर्फ और सिर्फ deal करना पड़ता है local inference से next है robustness seller system यदि decentralized होते है तो इससे जादा क्या होता है कभी भी fail होगा single component fail होगा यदि एक antenna fail होगा तो यह सिर्फ और सिर्फ influence करेगा communication with a small area को तो यह तो थे seller system with small cells के advantages seller system with small cells के कुछ disadvantages भी है जैसे की infrastructure needed seller system में एक complex infrastructure की जरुरत पड़ती है सारे base stations को connect करने के लिए इसके लिए हमें जादा antennas use करने पड़ते हैं switches use करने पड़ते हैं location register use करना पड़ता है ताकि हम find कर सकें mobile station क्या होता है सारा system बहुत ही expensive होने लगता है क्यों expensive होने लगता है क्योंकि आपको antennas भी चाहिए switches भी चाहिए साथी साथ आपको location register चाहिए तो small cells में क्या होते हैं फिर हमको बहुत काफी सारे antennas switches location register जादा यूज करने पड़ते हैं जबकि large cells में आपको antennas switches, location register यह कम यूज करने पड़े हैं इसके बाद जो next disadvantage है वह है handover needed mobile station को perform करना पड़ता है handover handover याने की दूसरे station को हमको responsibility देना पड़ता है communication एक cell से दूसरे cell से जाने के case में depending upon the cell size or speed of movement यह बहुत जादा होने लगता है याने की जब हमारे पार से small size की cells रहते हैं तो communication का जब जब priority places change होता है तो हमको बार बार particular signal को handover करना पड़ता है दूसरे mobile station को next है frequency planning frequency planning भी एक तरह का disadvantage है cellular system भी small cells में inference avoid करने के लिए transmitter के बीच में जब हम use करते हैं same frequencies तो frequencies disturb हो सकती है हमको carefully use करना पड़ता है एक तरीके से क्या होता inference को avoid किया जाना चाहिए और दूसरी और सिर्फ और सिर्फ क्या होगा हमारे पास limited number of frequencies ही available होते हैं inference को avoid करने के लिए different transmitter से हम यूज कर सकते हैं एक दूसरी transmitter का inference इसके लिए हम यूज कर सकते है frequency division multiplexing का यदि हम frequency division multiplexing को time division multiplexing के साथ combine करें तो hoping pattern को coordinate किया जा सकता है यहां पर general goal general goal यह होता है कि हमें कभी भी use नहीं करना है same frequency को at the same time inference range में cells जो होते हैं वो combined होते हैं clusters में on the left side 3 cells from a cluster on the right side 7 cells form a cluster जितने भी cells होते हैं cluster में वो use करते हैं disjointed set of frequencies को जैसे कि आप देख सकते हैं एक cellular system है जिसमें 3 cell cluster है और 3 sectors per cell है जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं कुछ cells हैं जिनमें की mainly cell clusters हैं वो है F1 F2 और F3 fixed assignment of frequencies to cell clusters and cells respectively यह efficient नहीं होता है traffic load के लिए example के लिए heavy load के case में जब एक cell में heavy load हो जाता है और light load हो जाता है उसके neighboring cell में तो यह sense करता है borrow frequencies के लिए SSS जिसमें ज़्यादा traffic होता है वो dynamically allotted करते है more frequencies इस तरह की scheme को बोल जाता है borrowing channel allocation BCA जहां पर first fixed scheme को बोल जाता है fixed channel allocation FCA तो इसलिए हम ज़्यादा तर यूज़ करते है dynamic channel allocation याने की DCA तो DCA में क्या होता है frequencies सिर्फ और सिर्फ borrow होते हैं लेकिन यह possible होता है कि हम freely assign कर सकते है frequencies sales को cellular system जो होते हैं generally use करते हैं code division multiplexing instead of FDM क्योंकि यहाँ पर इस तरीकी calibrate channel allocation scheme और complex frequency planning की जरुत नहीं पड़ती है इसले users जो होते हैं separated होते है through the code जिसे वो use कर रहे है not through the frequencies cell planning से एक और problem होती है कि cell planning maker की problem यह होती है कि जो cell size होता है वो depend करता है current load पे accordingly CDM cells को commonly कह जाता है breathe जब भी एक cell cover करता है larger area को एक light load में तो यह shrink हो जाता है यदि load increase होने लगता है इसका reason इसका यह है कि जैसे जैसे noise layer बढ़ने लगता है noise layer कब बढ़ता है जब एक cell में बहुत सारे users होने लगते हैं जैसे जैसे noise बढ़ने लगता है तो path loss होने लगता है और जैसे जैसे transmission error भी बढ़ने लगते हैं finally जो mobile station होता है वह बहुत दूर चला जाता है base station से और वह drop out हो जाता है of the cell जढ़ा है जढ़ा है पाल जढ़ा है प्रीव यह